Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। सांसदी छीन जाने के बाद पहली बार राहुल गांधी मंगलवार को अपने संसदीय क्षेत्र केरल के वायनाड पहुंचे। उन्होंने कहा, मेरी संसद की सदस्यता छीन ली गई, मेरा घर छीन लिया, मेरे पीछे पुलिस लगा दी, लेकिन इन सबसे मुझे फर्क नहीं पड़ता है। वो मुझे जेल में भी डाल दे, फिर भी मैं सवाल पूछता रहूंगा। चार साल पहले मैं यहाँ आया था और यहाँ से सांसद बना। मेरे लिए यहाँ चुनाव प्रचार करना सबसे अलग था। मैं केरल का रहने वाला नहीं हूँ, लेकिन आपके प्यार ने मुझे महसूस कराया कि मैं आपका भाई, आपका बेटा हूँ। वायनाड के लोग, देश के लोग स्वतंत्र भारत में रहना चाहते हैं, जहां उनके बच्चों को कुछ भी सीखने करने के लिए स्वतंत्र हो। कोई ऐसे देश में नहीं रहना चाहता जिसे सिर्फ कुछ गिने चुने लोग चलाए। वो लोग जितना दुष्ट बनना चाहे बने, निर्दयी बनेंगे, मैं उतना ही सज्जन बनूंगा। भाजपा देश के सिर्फ एक विजन को पेश कर रही है, लेकिन हम देश के असली विजन को लेकर चल रहे हैं। मैं संसद में गया और पीएम से पूछा, अडानी के साथ अपने रिश्ते के बारे में बताइए। 2014 के बाद अमीरों की लिस्ट में अडानी दो नंबर पर कैसे आ गए? मैंने बताया कि अडानी की मदद के लिए भारत और इजराइल के रिश्ते बदल गए। वो मुझे जितना परेशान करेंगे उससे पता चलेगा कि मैं सही राह पर हूँ। मैंने स्पीकर से पूछा, ये क्यों हो रहा है? उन्होंने कहा कि मेरे पास कोई विकल्प नहीं है। राहुल गांधी ने यहाँ कलपेट्टा में 22 मिनट तक रोड शो किया। प्रियंका गांधी समेत पार्टी के कई सीनियर लीडर उनके साथ नजर आए। राहुल ने कहा कि मेरी सांसदी छीन जाने से वायनाड के साथ मेरा रिश्ता कमजोर नहीं बल्कि और मजबूत होगा। एमपी सिर्फ एक टैग है, यह एक पोस्ट है। बीजेपी वो टैग छीन सकती है, मुझे वायनाड के लोगों की आवाज उठाने से नहीं रोक सकती। राहुल से पहले प्रियंका गांधी ने कहा, मैं यहाँ कर खुश हूँ। यह बहुत भावुक दौरा है जब मैं अपने भाई के साथ वायनाड आई हूँ। कल मैं उनके घर से उनका फर्नीचर पैक कर रही थी। जब तक नई जगह नहीं मिल जाती वो माँ के साथ रहेंगे। कुछ सालों पहले मैंने भी यही समय देखा जब मुझे घर बदलना पड़ा था। मेरे बच्चों और पति ने मेरी मदद की, लेकिन मेरे भाई के न बच्चे हैं और न ही परिवार। मैं स्पीच देने में अच्छी नहीं हूँ, इंग्लिश भी अच्छी नहीं है। उन्होंने कहा कि वायनाड आपका परिवार है, उनसे अपने परिवार की तरह बात करना बस। तो आज मैं अपने भाई के परिवार से बात करने आई हूँ। आपको पता है कि वो राहुल सच्चा आदमी है जो बिना डर के सच बोलता है। लोग उसे चुप कराना चाहते हैं, वो फिर भी बोलता है। आप जानते हैं कि वो हमेशा आपकी बात सुनता है, आपसे बात करता है, आपकी मदद के लिए खड़ा रहता है।
आपने उसे चुना, लेकिन सूरत की एक कोर्ट ने उसे दो साल की सजा सुना दी। इसके बाद उसके संसद सदस्यता खत्म कर दी गई। प्रियंका ने कहा कि देश के मंत्री, सांसद और पीएम एक नागरिक को परेशान करें जो सवाल पूछ रहा है, क्योंकि उनके पास राहुल के सवालों के जवाब नहीं है। पूरी सरकार एक शख्स को बचाने में लगी है, जिसका नाम है गौतम अडानी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।